बॉलिवोड सिल्वा स्क्रीन प्रिजेंटेंग पाल हार्बर इस कहानी को सुनने के बाद आपको ये पता चलेगा कि वर्ल वर टू में अमेरिका क्यों शामिल हुआ ये कहानी शुरू होती है सन 1923 टैनिसी में दो बच्चे रेफ और डैनी आपस में खेल रहे होते और तब ही ये खेल खेल में उस प्लेन को स्टार्ट कर देती है और वो प्लेन चलना शुरू हो जाता है पर कुछी दूर जाने के बाद वो रूख जाता है वहाँ पर डैनी के पिता आते हैं और उसे मानने लगते हैं रेफ अपने दोस्त को बचाने के लिए डैनी के पिता पर हमला करता है और उन्हें कहता है कि तुम एक गंदे जर्मन हो इस बात पर डैनी के पिता कहते है कि मैं जर्मन के खिलाब वर्ल वार वन में लड़ा था और मैंने चाहता कि फिर दुबारा ऐसा कभी हो ऐसा मंज़र किसी को देखने को मिले क्योंकि वर्ल वार वन में लाखों लोगों की जान कही थी और वो ये कहकर वहां से चले जाती डैनी रेफ को बोलता है कि तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो धीरे धीरे वक पीता है और वक्त आता है सन 1941 का ये वो वक्त था जब वर्ल वार टू शुरू हो चुका था जर्मन ने यूरोप पर हमला कर दिया था लेकिन अमेरिका अभी भी जंग में शामिल नहीं हुआ था रेफ और डैनी अब दोनों बड़े हो चुके और वो दोनों एर फोर्स में लिटिनेंट है रेफ को उनका मेजर जिसका नाम जिमी है वो बुलाता है और वो से बताता है कि ब्रिटिशर्स ने तुम्हें इगल स्कॉडरम के लिए चुन लिया है और अगर तुम जाना चाहो तो जा सकते हो वो ये भी बोलता है कि मुझे अच्छे पाइलेट्स की जुरत है क्योंकि मैं जानता हूँ आज नहीं तो कल हमें इस जंग में उतरने ही पड़ेगा और मुझे अच्छे पाइलेट्स की जुरत होगी इसलिए मेरी डूटी है कि मैं तुम्हें रोकूँ रेफ बोलता है कि सर अगर आप होते तो आप क्या करते उसके मेजर बोलते कि मैं होता तो मैं जाता और अब रेफ बी जाने की तैयारी करता है तरसल हिटलर ने यूरोप के उपर हमला करके उसे कमजोर कर दिया और वो यूरोप पर लगातार हावी हो रहा होता है इसलिए ब्रिटिश अमेरिकन पाइलेट्स की मदद चाहते है अब जब डैनी को पता चलता है कि रेफ बिटेन के लिए लडने के लिए वार में जा रहा है तो उसे बहुत दुख होता है क्योंकि वार में जाना बहुत खतरनाक है रेफ बोलता है कि मैं बहुत जल्दी 25 का हो जाँगा और उसके बाद यह मुझे फ्लाइट इंस्ट्रक्टर बना के रख देंगे और मैं एक फाइटर बनना चाहता हूँ इसलिए मुझे जाना होगा और रेफ अब मेडिकल टेस्ट के लिए जाता है जो वार में जाने से पहले होता है इसमें आई चेक अप और बहुत तरह के अलग-लग चेक अप होता है रेफ को डिसलेक्सिया की प्राबलम होती है जिसमें पढ़ने में तकलीफ होती है और जब हो अपने आई चेक अप के लिए जाता है तो वहाँ पर एक नर्स होती है जिसका नाम एवलिन होता है और वो समझ जाती है कि इसे पढ़ने में प्राब्लम है वो बोलते कि हमें 2020 आई विजिन की सुरत है और तुम्हें मैं पास नहीं कर सकती रेव बोलता है कि मुझे सिर्फ पढ़ने में प्राब्लम है, मैं भागते वे खरगोष पर भी निशाना लगा सकता हूँ और उसका जुनून देखकर एवलिन उसे मेडिकल टेस्ट में पास कर देती है रेव को एवलिन से प्यार हो जाता है और उसे अपने प्यार का इजहार करता है और अब ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते है एवलिन रेव को कहते है पताने परल हर्बर पे क्या होगा रेफ एवलिन को बताता है कि मैं कल जंग पर जा रहा हूँ मैं ब्रिटेन की तरफ से लडूँगा इस बात से एवलिन शौक्ट होती है क्योंकि उसे अभी तक नहीं पता था कि वो जंग पर जाने वाला है एवलिन बोलती की हो तुम्हे जंग पर कैसे बुला सकते हैं रेफ कहता है कि ये मेरा फैसला था अगर मैं जाता तो रुख भी सकता था लेकिन मैं जाना चाहता हूँ मेरी पूरी जिन्दगी इसी पल के लिए इंतजार कर रही थी मैं लड़ना चाहता हूँ मैं एक फाइटर बनना चाहता हूँ और रेफ जंग पर चला जाता है वहीं अमेरिका के प्रेजिडंट कहते हैं कि कब तक हम ये धों करते रहेंगे कि वल्ल्ड वर्टू नहीं हो रहा दरसल वो चाहतें कि वो भी वर्ल्ड वार में हिस्सा ले वो अपने पडोसी देशों की मदद करें लेकिन उनकी बाकी की टीम इस बास से सहमत नहीं होती वो कहतें कि दुश्मन टैंक बना रहा है वो बम बना रहा है और हम यहाँ पर रेफरिजिरेटर बना रहे हम चाहे कितनी भी कोशिश कर ले हम वार को नहीं रोख सकते हैं वहीं दूसरी तरफ जैपैन अमेरिका से परिशान है क्योंकि उन्होंने उनकी तेल की सप्लाई रोख दी होती है और जैपैन को तेल की जरुत है जैपैन के पास सिर्फ इतने ही तेल है जो 18 महीने तक चल सकता है जैपैन के निता बोलते हैं कि हमें अमेरिका पे हमला करना होगा और यह हमला अचानक होगा हम उनके पैसिफिक फ्लीट को पूरी तरह से उड़ा देंगे उनका परल हरबर पूरी तरह से बर्बाद कर देंगे वहीं अब रेफ जंग में अपना प्लेन उड़ाता है वो कई दुश्मन के जहाजों को गिराता भी है और साती सात वो एवलेन को लेटर्स भी लिखता है इन दोनों के बीच में बहुत प्यार है रेफ उसे ये भी बताता है कि यहाँ पर हर कदम पर खत्रा है परसो जिन दो पाइलेट्स के साथ मैंने बियर पी थी आज वो इस दुन्या में नहीं रहे और रेफ के साथ भी ऐसे होता है अगले दिन जब वो जंग में जाता है तो दुश्मन उसके प्लेइन पर कई गोलिया मारते है और उसका प्लेइन पानी में समंदर में कई खो जाता है और सब ये मान लेते हैं कि वो अब मर चुका है और एवलिन को ये खबर देने के लिए रेफ का दोस्ट डैनी जाता है क्योंकि रेफ ने अपने दोस्ट डैनी से जाने से पहले का था कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो ये खबर तुम एवलिन को देना ताकि उस पल में उसका दोस्ट उसे संभाल ले उसकी मौत की खबर सुनकर एवलिन पूरी तरह से तूट जाती है लेकिन धीरे धीरे वक्त गुजरने के साथ यादे धुंदली पढ़ना शुरू हो जाती है और एवलिन के दोस्त उसे बोलते हैं कि तुम्हें आगे बढ़ना होगा साथे साथ रेव का दोस्त डैनी एवलिन को पसंद करता है वो उसकी जिन्दगी में शामिल होना चाहता है और एवलिन को भी अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ना पड़ेगा इसलिए ये दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है वही दूसरी तरफ जैपैन अब अमेरिका पर यानि की परल हर्बर पर अटैक करने की पूरी तैयारी कर रहा होता है वो हर तरह से परल हर्बर की इन्फोमेशन कलेक कर लेता है वहां के फोटोग्राफ्स लेता है और उन्हें पता होता है कि वहाँ पर कौन सा शिप कहां पर है और साथी साथ वो रेडियो पे गलत मेसेज भीज रहा होता है ताकि अमेरिका को पूरी तरह से गुमरा किया जा सके और जैपनीज का जहाजों का जहन्ड जिसे फ्लीट का जाता है वो भी समंदर में कहीं गायब हो चुका होता है जो अमेरिका के रडार में बिल्कुल भी नहीं आ रहा था इस बास से अमेरिका चिंतित होता है उन्हें पता तो है कि जैपनीज कुछ ना कुछ करने की प्लैनिंग कर रहे है लेकिन उन्हें इस बात का अंदेशा नहीं होता कि वो परल हर्बर पर अटैक करने का प्लाइन कर चुके है वही छे दिसंबर की रात को एक दिन एवलिन के सामने रेफ आ जाता है रेफ अभी भी जिन्दा होता है और उसे देखकर एवलिन बहुत रोती है बहुत इमोशनल हो जाती है वो कहते कि मुझे लगा कि तुम अब इस दुन्या में नहीं रहे हमें ऐसी ख़बर मिली थी रेफ बोलता कि हाँ मेरा जहास पानी में गिर गया था और मुझे फ्रेंच के मचवारों की एक शिप ने बचाया उसके बाद मैं फ्रांस में था वहां से मैं कांटेक्ट नहीं कर पाया लेकिन मैं हर पल तुम्हें याद करता था तुमसे मिलन चाहता था और आज मैं तुम्हारे सामने हूँ यहाँ पे एवलन उसे बता देती है कि अब वो और डैनी एक साथ है इस बास से रेफ को बहुत दुख होता है वहाँ पर डैनी भी आता है लेकिन रेफ उससे बात नहीं करता उसी शाम को रेफ के आने की खुशी में उसके दोस्त जशन मनाती और वहाँ पर डैनी भी आता है और इन दोनों की बीच में अब लड़ाई होना शुरू हो जाती है क्योंकि रेफ को लगता है कि डैनी ने उसको दोका दिया है हाला कि डैनी रेफ को मनाने की उसे समझाने की कोशिश करता है कि तुम्हारी मौत की वज़े से हम दोनों बहुत दुख में थे और धीरे धीरे चीजे बदल गए, हम एक दूसरे के करीब आ गए इसमें किसी की कोई गलती नहीं है लेकिन रेफ उसकी कोई भी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है उसे लगता है कि उसके दोस्त ने उसे धोका दिया है और इसी लिए इन दोनों के बीच में बहुत लड़ाई होती है और आपस में लड़ने के बाद ये दोनों गाड़ी में बैठ कर बाते भी करते है डैनी बोलता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा रेफ बोलता है कि मुझे नहीं लगता कि अब हमारे बीच में कुछ भी ठीक हो सकता है और ये रात को उसी गाड़ी में सो जाते है वहीं दूसरी तब ये भी दिखाये जाता है कि अमेरिका को आप पता है कि जैपैन उन पर हमला करने वाला है क्योंकि उन्हें बहुत सारे मेसेजिस मिल रहे होते जिनें अमेरिकन्स डिकोट कर रहे होते लेकिन Amerikans को ये नहीं पता कि Japanis कहां पर हमला करने वाले Japanese का प्लैन होता है कि वो सुबह सुबह परल हर्बर के उनके Pacific Fleet पर हमला करके उसे पूरी तरह से तबा कर देंगे और Amerikans को ह्यरान कर देंगे इसलिए वो पहाडों से भी नीचे अपने प्लेंस को उड़ा कर वहां तक लेकर आते और वो परल हरबर पर हमला कर देते ये अमेरिका के उपर एक बहुत बड़ा हमला होता है और इस हमले में जैपनीज परल हरबर को पूरी तरह से निश्टो नाबूत कर देते उनका बहुत नुकसान हो रहा होता है लेकिन किसी तरह से डैनी और रेफ अपने प्लेंस तक पहुँचाती रेफ डैनी को बोलता है कि मुझे एक अच्छे साती की सौरत है तो मेरे साथ मिलके लड़ना और ये दोनों अपनी टीम के साथ जो नीचे होते हैं उनके साथ मिलकर अब जैपनीस के प्लेंस पर हमला करना शुरू कर देते लेकिन जैपनीस के यहां पर पूरे 350 प्लेंस होते इनका कई प्लेंस पिछा करते लेकिन ये अपनी टीम के साथ कॉडिनेट करके और आपस में कॉडिनेट करके जैपनीज के 29 प्लेन को मार गिराते हैं लेकिन ये जैपनीज के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान नहीं है लेकिन इस हमले के बाद पूरा अमेरिका सदमे में आ जाता है और अब एक शैतान जो पूरी दरा से सोया हुआ था अब वो जाक चुका है और 7 दिसंबर सन 1941 का दिन ये एक ऐसा दिन बन गया जिसे इतिहास कभी भी भूल लए पाएगा और अमेरिका के प्रेजिडेंट अपने भाशन में ये कहते हैं कि अमेरिका इस हमले की प्लैनिंग कई हफतों से कर रहा था और साथी साथ वो युनाइटिड स्टेट के साथ शान्ती बनाने का ढोंग कर रहा था जो कि एक धोका था और अब अमेरिका भी वर्ड वार टू में पूरी तरह से शामिल हो गया है और वो जैपैन के खिलाब जंग का एलान करता है और रेफ और डैनि को करनल डू लिटिल के एक सीक्रिट प्रोग्राम के लिए भीज़ जाता है जो कि जैपनीस के खिलाफ होता है लेकिन वहाँ पर जाने से पहले एवलीन रेफ से मिलने के लिए आती है और वो से बताती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ मैं डैनी के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ वो उसे ये भी बताती कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैंने तुम्हारे साथ अपनी पूरी जिन्दगी सोची थी लेकिन सब कुछ बदल गया हाला कि एवलिन ने ये बात अभी तक डैनी को नहीं बताई होती कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है और रेव भी अब पूरी सिच्वेशन को समझ जाता है और वो एवलिन को और डैनी दोनों को माफ कर देता है और वो डैनी से ये भी कहता है कि तुम इस जंग में मच जाओ एवलिन पहले अपना एक बार प्यार खो चुकी और मैं नहीं चाहता कि उसके साथ एक बार फिर दुबारा ऐसा हो क्योंकि रेव जानता है कि जिस मिशन पर उन्हें भीजा जा रहा है वहाँ से वापस जिन्दा आना लगभग नामुम्किन है डैनी बोलता है कि बच्पन से तुमने में रक्षा की हमेशा मुझे प्रोटेक्ट किया है लेकिन अब नहीं और ये दोनों ये तैकरते कि ये उस मिशन पर जाएंगे इनके साथ यहाँ पर और भी बहुत सारे पाइलेट होते दरासल ये एक मिशन होता है जिसमें ये टोकियो पर हमला करना चाहते जो जैपैन के बीचों बीच है और ये मिशन बहुत मुश्किल है इन्हें बताये जाता है कि नेवी हमें टोकियो से 400 मील दूर तक पहुचा देगी और इसके बाद हमें शिप से उडान भरनी पड़ेगी इससे पहले कभी भी इन बॉंबर्स ने इन प्लेंस ने आर्मी के शिप के उपर से उडान नहीं भरी होती क्योंकि इन्हें एक लंबा रनवेच ही होता है और इसलिए इन सारे प्लेंस का वज़न कम किया जाता है और अब वो दिन आता है जब ये परल हर्बर पे हुए हमले का बदला लेना चाहते हैं अपने प्लें को अंजाम देना चाहते हैं और आज तारीक होती है 2 एप्रेल सन 1922 रेव अपनी कैप्टन से बोलता है कि जैपनीज ने हमारे उपर 300 से ज्यादा प्लेंस के साथ हमला किया था और हम हमला कर रहे हैं केवल 16 प्लेंस से हमारे छोटे से हमले से क्या फर्क पड़ेगा उनका कैप्टन बोलता है कि उन्होंने हमारे उपर हतोड़े से हमला किया था लेकिन अगर हम इस हमले में अपनी प्लैनिंग में कामियाब हो गए तो ये सिर्फ एक काटे की तरह हैं जो सीधा उनके दिल पर चुपेगी एक बात हमेशा याद रखना जीत सिर्फ उनकी होती है जिनें जीत का यकीन होता है और हम पूरे अमेरिका को अपनी जीत का यकीन दिलवाएंगे और 18 एप्रिल 1922 को इन्हें अब जैपैन पे हमला करना है लेकिन जिस जगह से इन्हें उड़ान भरनी होती है उससे पहले इनके शिप के आसपास जैपनी शिप आ जाते है और अगर ये यहां से उड़ान भरते है तो ये जैपैन के उपर हमला करके चाइना तक नहीं पहुंसकते है दरसल इनका प्लैन यह होता है इन्हें वहाँ से टेक आफ करना होता है और ये 16 के 16 प्लेंस वहाँ से टेक आफ करके जैपैन पहुंच जाती है और जैपैन के टोक्यो शहर पर ये बंबारी करना शुरू कर देती है जैसा कि इनका प्लैन होता है और ये अपने प्लैन में काम्याब होते है लेकिन अब चाइना तक पहुचना इनके लगभग नामुम्किन है और समंदर के उपर से इनके प्लेंस उड़ना शुरो जाते हैं और साथी साथ इनके प्लेंस का फ्यूल भी खत्म होना शुरो जाते हैं लेकिन तभी इने जमीन दिख जाती है और बड़ी मुश्किल से ये सpent वहां पर लेंड करते हैं लेकिन डैनी और रेफ का प्लेन वहां पर क्रेश होता है और क्रेश होने के बाद भी इन्हें वहां पर जैपनीज सिपाहियों का सामना करना पढ़ता है और वो डैनी को पकड़ लेती, डैनी को ले जारे होते हैं और इन सब के बीच में अब गन फायर शुरू हो जाती है हाला कि ये सारे जैपनीज को मारते थे लेकिन इस फायरिंग में डैनी बहुत बुरी तरह गहल हो जाता है और रेफ उसे बताता है कि एवलिन उसके बच्चे की माँ बनने वाली है इस बास से डैनी को खुशी भी होती है लेकिन वो जानता है कि वो अब नहीं बस सकता वो रेफ की गोद में अपनी जिन्दगी की आखरी सांसी ले रहा है और वो बोलता है कि वो बच्चा अब तुम्हारा है और डैनी इसके बाद शहीद हो जाता है इस मिशन से पहले अमेरिका कभी भी जीतना नहीं जानता था और अब अमेरिकन्स के अंदर एक जनून एक जज़बा आ गया है जीत का ज़बा और चाइनी सरकार की मदद से अब जितने भी बच्चे हुए पाइलेट्स होते है ये सब कि सब अपने देश अमेरिका पहुँचाते है और अमेरिका पहुचने के बाद जब एवलिन को डैनी की मौत के बारे में पता चलता है तो उसे बहुत दुख होता है लेकिन बहुत सारी चीज़े जिन्दगी में ऐसी होती है जिसे इनसान कंट्रोल नहीं कर सकता मौत भी उनमें से एक ऐसी चीज़ है इन सबी पाइलेट्स को बहुत सम्मान दिया जाता है क्योंकि इन्होंने अपने देश अमेरिका के लिए वो किया होता है जो शायद आज से पहले कभी किसी ने नहीं किया और अंत में रेव और एवलिन दोनों शादी कर लेती है और इनका बच्चा भी होता है जो कि डैनी का बच्चा है और उसका नाम भी वो डैनी रखती है और रेव डैनी को उसी प्लेन में अपने साथ हवा मिल जाता है जिसे बच्चपन में रेव और डैनी ने एक बार गलती से चला दिया था और इस तरह से इनकी कहानी इनकी जिंदगी अब आगे बढ़ती है जैपैन ने जो लड़ाई 7 दिसंबर सन 1941 को परल हर्बर पे अटैक करके शुरू की थी वो लड़ाई खत्म हुई सन 1945 को 6 अगस सन 1945 को अमेरिका ने हिरोशिमा पर एटम बंफे का और 9 अगस सन 1945 को नागा साकी में इस पूरे हमले में साड़े तीन लाख लोगों से ज़्यादा की जान गई और इसके बाद जैपैन ने अमेरिका के आगे घुटने टेक दी तो ये थी पूरी कहानी परल हर्बर की ये फिल्म सन 2001 में रिलीज भी थी और IMDV पर इसकी रेटिंग है 6.2 इस फिल्म का बजट था 140 मिलियन डॉलर्स और बॉक्स आफिस पर इसने कमाई की थी 450 मिलियन डॉलर्स की उमीद करते हैं कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी